हेलो, नमस्ते, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज हम बनाएँगे Oreo Milkshake, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और आप इसे घर पे बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Oreo Milkshake. उसके लिए ये सारे Ingredients हैं। सबसे पहले हम लेंगे Milk. तो मैंने एक ग्लास Milk लिया है, इसे मैंने फ्रिज में रखा था तो ये chilled है। उसके अलावा हम लेंगे ओरियो का बिस्किट, तीन से चार बिस्किट या फिर आप दस रुपये वाला packet ले सकते हैं। एक चम्मच चीनी, थोड़े से Icecubes, Vanilla icecream और लास्ट में हम यूज़ करेंगे Cocoa powder. आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं हम बनाने के प्रोसेस में। सबसे पहले मैंने जार ले लिया है, उसके बाद मैं तीन से चार बिस्किट ऐसे क्रश करके इसमें डाल रही हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं। उसके बाद इसमें हम एक चम्मच चीनी डालेंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास दूध, जैसा कि आप देख रहे हैं। और दूध डालने के बाद हम इसमें डालेंगे Icecubes. तो आप अपने हिसाब से डालें, आप चाहो तो Icecubes स्किप भी कर सकते हो। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे आइसक्रीम। तो मैं Vanilla icecream का यूज़ कर रही हूँ, तो मैंने एक स्कूप आइसक्रीम अभी इसमें डाला है। बाकी आइसक्रीम हम जब सर्व करेंगे तब यूज़ करेंगे। और आइसक्रीम डालने के बाद लास्ट में हम इसमें डालेंगे Cocoa powder. आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप Cocoa powder डालोगे तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने वन टेबल स्पून Cocoa powder इसमें डाल दिया है। और अब हम जार को क्लोज़ कर लेंगे और क्लोज़ करने के बाद इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ। तो हमारा जो Oreo Milkshake है वो तैयार हो गया है। तो अब हम चलते हैं इसको सर्व करने के प्रोसेस में। तो मैंने एक सर्विंग ग्लास लिया है जिसे मैंने पहले से डेकोरेट किया है। अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे होंगे तो मैंने बताया है कि कैसे ग्लास को आप डेकोरेट कर सकते हो। उसके बाद हम सबसे पहले ग्लास में डालेंगे क्रश्ड बिस्किट, जिसे मैंने पहले से क्रश करके रखा हुआ था। तो मैं आपको क्लोज़ करके दिखा रही हूँ इस तरीके से। और बिस्किट डालने के बाद हम इसमें डालेंगे अपना शेक, जैसा कि आप देख रहे हैं। और शेक मैंने ग्लास में डाल दिया है। तो अब हम चलते हैं इसके डेकोरेशन के प्रोसेस में। तो डेकोरेट करने से पहले मैं इसमें आइसक्रीम डालूँगी जो हमने बचा करके रखी हुई थी, Vanilla icecream. तो जैसा कि आप देख रहे हैं, तो अगर आप चाहो तो आइसक्रीम स्किप भी कर सकते हो, लेकिन मैं इसमें आइसक्रीम डाल रही हूँ।
इस तरीके से। और आइसक्रीम डालने के बाद हम इसको हल्का सा डेकोरेट करेंगे। तो मैं इसमें जो मैंने बिस्किट क्रश किए थे उससे इस तरीके से डेकोरेट कर रही हूँ। आप चाहो तो डेकोरेशन का जो प्रोसेस आप इसको स्किप कर सकते हो, लेकिन ऐसे करने से जो हमारा प्रेजेंटेशन है काफ़ी अच्छा लगता है। तो मैंने बिस्किट से इस तरीके से इसको डेकोरेट कर दिया है। और लास्ट में मैं एक बिस्किट ले रही हूँ और इस तरीके से इसको ओपन करके ग्लास में इस तरीके से टक कर रही हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो हमारा जो फाइनल लुक है वो तैयार हो गया है और आई होप आपको ये ओरियो मिल्क शेक बहुत ही अच्छा लग रहा होगा देखने में। और I am sure अगर आप इसको घर पे बनाएँगे तो देखने में तो अच्छा लगेगा ही, पीने में भी आपको बहुत मज़ा आएगा। तो आई होप आपको मेरा वीडियो बहुत पसंद आया है। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और subscribe my channel. Happy cooking.